बीते दुनों आफिस में वाक्सिनेशन कैम्प लगा और सभी ने अपनी अपनी मर्जी से वाक्सीन लगवाई पर देश में कई जगाओं पर जबर्दस्ती वाक्सीन लगाई जा रही है और कई जगाओं पर वाक्सीन को अनिवारिक कर दिया गया है मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, छत्यसगर्ड और महराष्ट के कई जिलों में नो वैक्सीन, नो सालवरी रूल बना दिया गया है जिसका नतीजा ये हो रहा है कि लोगों को ना चाते भी वैक्सीन लगवानी पड़ रही है लेकिन क्या वैक्सीन को इस तरह अनिवारी किया जा सकता है तो कानूनी तोर पर ऐसा नहीं किया जा सकता सम्विधान के आर्टिकल 21 में स्वास्त को बुनियादी अधिकार बताया गया है जिसमें Right to Healthcare, Vaccination जैसे कई नियम शामिल है जो एक बुनियादी अधिकार है और इस आर्टिकल की मताबिक vaccination को अनिवारी कर इस बुनियादी अधिकार को छीना नहीं जा सकता ऐसे में भारत में तो कहीं भी वैक्सीन को अनिवारी नहीं किया गया है इसकी शुरुवार ब्रिटेन से हुई थी जब 1853 में Smallpox की वैक्सीन को अनिवारी किया क्या था 2018 में एक स्टडी से परता चला कि 193 देशों में से 105 देश ऐसे हैं जहां कम से कम एक वैक्सीन अनिवारी है इस पर लोगों की क्या रहा है वो आप भी जान लिजे इंटरनाशनल लेवल पर सर्वे करने वाली फर्म IPSOS का डेटा बताता है कि मैक्सिको में 77 प्रतिशत ब्राजिल में 78 प्रतिशत फ्रांस में 37 प्रतिशत और जर्मनी में 49 प्रतिशत लोग COVID-19 वैक्सिनेशन को अनिवारे करने के पक्ष में नहीं है ये तो हुआ लोगों का पक्ष अब इस पर हमारी सरकार का क्या कहना है वो आप भी जान लिजे केंडरिय स्वास्त मंत्राले का कहना है कि वैक्सिन स्वेच्छिक है कोई वैक्सिन लगवा कर खुद को और अपने परिवार को COVID के संक्रमन्ट से बचाना चाहता है तो वैक्सिन जरूर लगवाए एक और बात वैक्सिन लगवाने से COVID-19 इंफेक्शन का खत्रा 94 प्रतिशत तक कम हो जाता है मारा वैक्सिनेशन अनिवारे नहीं है लेकिन जब बात अपने साथ साथ दूसरों को सुरक्षित रखने की हो तो वैक्सिनेशन कराने में क्या हड़स है ऐसी ही नौलज बढ़ाने वाली वीडियोज को देखने के लिए जुड़े रही है दैनिक भासकर आप के साथ